जय हिंद दोस्तों, एक और नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों देखिए 22 तारीख से जो है झारखंड पुलिस का जो form Apply होना शुरू हो चुका है, उसका जो प्रारंभिक स्टेज है वो form जो है Apply हो जा रहा है, लेकिन जो सेकंड स्टेज है, जो रिमेनिंग स्टेज है, वो वहां पे जाके रुक जा रहा है, ठीक है। और लिखा हुआ आ रहा है कि अपडेट सुन, यानी कि बहुत जल्द हो सकता है कि जैसे इसमें अपडेट करें और आप लोग का वो जो सेकेंड स्टेज है वो फॉर्म फिलअप होना शुरू हो जाएगा। लेकिन अभी तक जो प्रारंभिक स्टेज है वहाँ पे तो फॉर्म जब Apply करिएगा तो District सिलेक्शन करने का ऑप्शन नहीं आ रहा, लेकिन मुझे लगता है जो रिमेनिंग स्टेज है जहाँ पे अपडेट सुन लिखा आ रहा है वहाँ पे जब फॉर्म खुल जाएगा तो वहां पे आप लोग को District सिलेक्शन करने का ऑप्शन आएगा। लेकिन District सिलेक्शन करने से पहले, जैसे कि मैंने एससी और एसटी के लिए तो बता दिया है कटअप कहाँ कहाँ पे form जो है ज़्यादा है, कहाँ पे कम है, लेकिन जो CUT OFF है वो जानकारी आप लोग के पास होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। District सिलेक्शन करने से पहले CUT OFF को एक बार देख लीजिए, खास करके लड़कियों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी क्योंकि लड़कियों के लिए सभी District में सीटें हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग जो भी District सिलेक्शन करिएगा इस CUT OFF को देख लीजिएगा, एनालाइज कर लीजिएगा कहाँ पे आप लोग के लिए बेस्ट रहेगा, कहाँ पे लड़कियों के लिए सही रहेगा, क्योंकि जो भी चीज़ें हैं, देखिए जो सिलेबस आया है वो 2015 के रिगार्डिंग ही आया है। 2015 का जो मेंस पेपर था उसी के रिगार्डिंग ये भी सिलेबस है, दोनों सिलेबस सेम है। और लगभग जो लड़कियों के लिए जो रनिंग का जो समय रखा गया है तीस मिनट, वो भी दोस्तों पिछले बार की तुलना में ही है। तो लड़कियों के लिए तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा ये जो CUT OFF अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, जो ऑफिशियल CUT OFF है, ठीक है। जो भी CUT OFF मैं अभी दिखाऊंगा वो ऑफिशियल CUT OFF है जो 2015 में गया था। और सभी चीज़ों को आप लोग भली भांति समझ जाइएगा कि कहाँ पे आप लोग को भरना उचित रहेगा, कहाँ पे नहीं रहेगा। ये CUT OFF आपके लिए बहुत ज़्यादा help करेगा आप लोग को जो नेक्स्ट स्टेज में जब आप लोग District का सिलेक्शन करेंगे, ठीक है, कहाँ पे आपको form जो है Apply करना रहेगा वहाँ के लिए, ठीक है। तो और कुछ चीज़ें और बतानी है लेकिन मैं समय के चलते नहीं बता रहा हूँ आप लोग को। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं CUT OFF, ठीक है। सभी जो District है सभी District का CUT OFF देख लेते हैं, जिसमें होमगार्ड के जवानों के लिए भी रहेगा, मेल के लिए भी रहेगा, फीमेल के लिए भी रहेगा, ठीक है। सभी के लिए CUT OFF है, ऑफिशियल CUT OFF है और इसे ध्यान से देखिएगा, सभी सभी District का है, ठीक है। चलिए हम लोग देख
देखिए ये जो CUT OFF है ये 2015 का ऑफिशियल CUT OFF है, ठीक है। 2015 में जब झारखंड पुलिस की वैकेंसी निकली थी तब का ये CUT OFF है, ठीक है, 2015 का। और ये ऑफिशियल CUT OFF है। इसमें जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे अगर आप लोग जाइएगा तो हो सके आपको ये CUT OFF जो है वो मिल जाए, ठीक है, या फिर हो सके जेएसएससी अभी हटा दिया हो। लेकिन ये CUT OFF दोस्तों जब झारखंड पुलिस की वैकेंसी निकली थी और जब फाइनल मेरिट निकला था फाइनल वाला, तो उस टाइम इस CUT OFF को नहीं जेएसएससी के द्वारा डाला गया था, ठीक है। इसमें एक केस हुआ था, जो केस किया था मिथुन कुमार ने, ठीक है। तो मिथुन कुमार के केस के बाद दोस्तों इस CUT OFF को दोस्तों जेएसएससी ने जारी किया था। ये दोस्तों मिथुन कुमार केस का दोस्तों यहाँ पे आ, संख्या दिया हुआ है, आप लोग जाके यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद ये अपडेट किया था जेएसएससी ने CUT OFF को। और इसमें अगर आप लोग देखिएगा एक चीज़, तो सबसे पहले CUT OFF को समझिए कि किस प्रकार से जेएसएससी ने जारी किया है। देखिए जो पेपर था उसमें तो दो पेपर था, क्योंकि उसमें देखिए पहले तो एग्जाम हुआ था पीटी और मेंस, ठीक है, दो दो एग्जाम हुआ था, पीटी और मेंस एग्जाम हुआ था आपका।
तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जब पीटी का हो गया, उसके बाद जब मेंस का पेपर हुआ था, जो मेंस का सिलेबस था वो आपका अभी का जो सिलेबस है वो दोनों दोस्तों सेम सिलेबस है, ठीक है, दोनों सेम सिलेबस है, अभी का और 2015 का जो मेंस था, दोनों सिलेबस सेम है। अब इसमें एक चीज़ समझिए कि उसमें पेपर वन था और पेपर टू था, दोनों में दोस्तों सौ सौ क्वेश्चन थे, ठीक है, दोनों में सौ सौ क्वेश्चन थे। और इसमें एक क्वेश्चन के ऊपर जैसे कितने नंबर देते हैं तो तीन नंबर देते हैं, तो तीन से इसको गुना कर दीजिए, कितना आ जाएगा दोस्तों यहाँ पे, इसमें 300 आ जाएगा और इसमें 300 आ जाएगा, है कि नहीं। अब इसमें दोस्तों क्या हुआ कि ये दोनों पेपर मिला के जेएसएससी ने जो है अपना मेरिट बनाया था। और अभी का मेरिट दोस्तों जिस प्रकार से बनेगा अभी का मेरिट, उसमें तो दोस्तों पेपर वन से आपको परसेंटेज वाइज नंबर दिया जाएगा, लेकिन 2015 में परसेंटेज वाइज नंबर नहीं दिए गए थे। यहाँ पे जो नंबर दिए गए थे वो कुल जितने भी आपका स्कोर था वो टोटल नंबर जो पेपर वन का था वो टोटल मेरिट में ऐड हो रहा था उस टाइम, ठीक है। तो उसी के आधार पे दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे टोटल जो हम लोग का स्कोर है वो कितना हो जाता है, टोटल जो एग्जाम 2015 का हुआ था उसमें टोटल 600 नंबर का एग्जाम हुआ था, ठीक है, टोटल 600 नंबर का एग्जाम हुआ था। और ये जो CUT OFF दिया गया है ये दोस्तों इसे जब आप लोग दो से गुना करिएगा, ठीक है, तब जाके आपका जो ओरिजिनल CUT OFF है वो आएगा, ठीक है। ये एवरेज दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो इसे आप लोग दो से गुना कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, दो ना अठारह का आठ हो जाएगा, हाथ में एक, ठीक है, दो सौ चौदह एक पंद्रह का पाँच, हाथ में बचा एक, ठीक है, और दो एकम दो और एक तीन, तीन सौ अंठावन। तो इस प्रकार से दोस्तों 600 में जो जनरल का CUT OFF गया था रांची में वो तीन सौ अंठावन गया था, ठीक है। इसे दो से गुना कर दीजिएगा तो आपका जो ओरिजिनल CUT OFF है वो आ जाएगा, ठीक है। जैसे नहीं इस प्रकार से एवरेज यहाँ पे दिया है। तो टोटल मार्क्स आपको लोग को बता दें कि 600 नंबर का क्वेश्चन हुआ, एग्जाम हुआ था और उसमें ये CUT OFF आया था, जिसे आप लोग दो से गुना करिएगा तो ओरिजिनल जो CUT OFF है आपका वो आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ओबीसी वन, ओबीसी टू का देख लीजिए, एससी का देख लीजिए, एसटी का देख लीजिए, ठीक है, रांची District का। यहाँ पे जो फीमेल कैंडिडेट है, फीमेल कैंडिडेट का मैं बता दूं कि जितने भी District में जो CUT OFF गया था वो सभी District में अगर आप लोग देखिएगा तो बहुत कम गया था। आप लोग यहाँ पे रांची में ही देख लीजिए कि झारखंड की ये राजधानी है जहाँ पे कोचिंग की बहुत सारी सुविधाएं मौजूद होने के बाद यहाँ का जो CUT OFF गया था वो मात्र एक सौ गया था फीमेल कैंडिडेट का। तो सोच के देखिए कि यहाँ पे जो CUT OFF है वो बहुत ही कम गया था और इस बार भी ज़्यादा नहीं जाए क्योंकि रनिंग जो है वो 30 मिनट में है, तो इसे क्वालिफाई करना बहुत टफ हो जाएगा लड़कियों के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो सौ नंबर यहाँ पे लड़कियों का CUT OFF गया था जनरल का। और अगर एसटी कैंडिडेट का देखें, क्योंकि जो झारखंड रांची जो है वो एसटी क्षेत्र में आता है, तो इसलिए जो CUT OFF गया था वो एक चीज़ यहाँ पे गौर करने वाली बात है कि जनरल का CUT OFF यहाँ पे लड़कियों का कम गया था, लेकिन जो एसटी कैंडिडेट है उनका CUT OFF ज़्यादा गया था, क्योंकि ये एसटी क्षेत्र में आता है रांची क्षेत्र, तो यहाँ पे एसटी का जो जो CUT OFF है वो 123 चला गया था और जो जनरल लड़कियाँ हैं उनका CUT OFF 100 गया था, ठीक है। बाकी ओबीसी का यहाँ पे और एससी का भी नहीं दिया है। आगे अगर हम लोग देखें तो होमगार्ड के जवानों को भी जो CUT OFF है वो बहुत ही कम जाता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो। तो आप लोग होमगार्ड का देख लीजिए, यहाँ पे भी जो जनरल का CUT OFF था 116 था मात्र, ठीक है। और इसे देखिए जो भी CUT OFF है मैं बार बार बोल रहा हूँ, उसे जो है आप लोग दो से गुना करके उसके बाद देखिएगा। टोटल 600 नंबर का एग्जाम था, दो सौ दो से जो भी CUT OFF है इस CUT OFF को दो से गुना करके उसके बाद यहाँ पे यानी कि 116 है तो इसे दो से गुना करिएगा तो कितना आ जाएगा दो सौ बत्तीस, ठीक है। तो ये आपका CUT OFF गया था 600 में आउट ऑफ 232, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग CUT OFF को देखिएगा, बार बार समझा दे रहा हूँ। और यहाँ पे देखिए फीमेल कैंडिडेट का है, ये फीमेल कैंडिडेट का है, ठीक है। यहाँ पे लोहरदगा में देख लीजिए, लोहरदगा में भी जो CUT OFF है, देखिए ये जो CUT OFF एक एक करके हर एक District का मैं दिखाऊँ तो बहुत लंबा वीडियो चला जाएगा, ठीक है। तो इसका जो लिंक है वो मैं आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाके जो है आप लोग इसे डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर जो जो लोग भी मेरे से व्हाट्सएप से जुड़े हुए हैं, ठीक है, जो व्हाट्सएप का लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में है, अगर व्हाट्सएप से जुड़े हैं तो वहाँ पे ये चीज़ मैं दे दूंगा, आप लोग वहाँ से जाके सभी District का आसानी के साथ देख के और उसके बाद समझदारी से भरिएगा, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्टें हैं, कहाँ पे कम गया था कहाँ पे ज़्यादा गया था, ये सभी चीज़ें आप लोग बारीकी से अपना देख लीजिए, क्योंकि एक एक चीज़ें बताऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा वीडियो, ठीक है। इसीलिए आप लोग ध्यान से इन सभी चीज़ों को देख लीजिएगा, सभी District का है यहाँ पे, या फिर वीडियो को पॉज करके भी देखिएगा तो मुझे लगता है कि आप लोग को दिखाई दे देगा, आप लोग को समझ में आ जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ District में तो बहुत ही ज़्यादा कम CUT OFF गया था, बहुत ही कम। तो ऐसे District में अगर वैकेंसी आप लोग को देखने को मिलती है तो ज़रूर वहाँ पे अगर आपका सामने पड़ता है उस District से आप लोग क्लोज हैं, ठीक है, आपका घर वहाँ पड़ता है, तो आप लोग उस District का सिलेक्शन जो है कर सकते हैं form को Apply करने में, ठीक है, अगर वैकेंसियाँ वहाँ पे है तो। अन्यथा जो चीज़ें मैं बताया हूँ एससी और एसटी का, वहाँ पे जहाँ पे वैकेंसियाँ हैं वहाँ का सिलेक्शन आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। ओबीसी और जनरल का मैं कोशिश करता हूँ जितना जल्दी मैं फ्री होता हूँ उतना जल्दी अपडेट आप लोग को दे दूँगा, ठीक है। चलिए ठीक, गढ़वा District का यहाँ है टोटल, आप लोग देख लीजिए गढ़वा District का, लातेहार का देख लीजिए, ठीक है। वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, या फिर आप लोग जाके डिस्क्रिप्शन से यहाँ पे डाउनलोड कर लीजिएगा, या फिर व्हाट्सएप में मैं इसे दे दूंगा, ठीक है। पूर्वी सिंहभूम का है यहाँ पे, पश्चिमी सिंहभूम का है, सरायकेला का है, हजारीबाग का है। देखिए हजारीबाग में भी जो CUT OFF है वो काफ़ी हाई जाता है। देखिए जो अगर देखिएगा तो धनबाद के बाद मुझे लगता है कि हजारीबाग का CUT OFF थोड़ा सा ज़्यादा आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे भी देखिएगा तो हजारीबाग में भी कोचिंग की कोई भी दोस्तों जो है सुविधाएं आपको हमेशा मिलेंगी, ठीक है। हजारीबाग में कोचिंग की बहुत सारी सुविधाएं और यहाँ पे बहुत सारे बच्चे जो पढ़ने के लिए जाते हैं, तो यहाँ पे कोचिंग की सुविधाएं रहने के कारण यहाँ का जो CUT OFF है वो थोड़ा सा हाई देखने को मिलता है। एक हजारीबाग, एक धनबाद हो गया, रांची में भी दोस्तों जो CUT OFF है वो थोड़ा सा हाई जाता है। तो कुछ कुछ जो बड़े बड़े District है वहाँ का जो CUT OFF है वो थोड़ा सा आपको हाई देखने को मिल जाएगा, ठीक है। देखिए गिरिडीह का अगर आप लोग देखिएगा तो गिरिडीह में भी दोस्तों जो CUT OFF है वो भी अच्छा खासा जाता है। तो यहाँ पे भी देखिए जो जनरल कैटेगरी का था 196 था, तो काफ़ी हाई था। मुझे लगता है धनबाद 210 के बाद देखिएगा तो हजारीबाग 197 जनरल का, और उसके बाद 196 गिरिडीह का। तो ये जो कुछ बड़े बड़े शहर हैं यहाँ का CUT OFF थोड़ा सा हाई आपको देखने को मिलेगा। और इस बार तो गिरिडीह में सबसे ज़्यादा वैकेंसी अगर कहीं पे है किसी District में तो वो गिरिडीह में ही है। कोडरमा का भी देख लीजिए CUT OFF, कोडरमा में दोस्तों 210 था, हाई CUT OFF था दोस्तों जनरल का 210 था लगभग, मान के चलिएगा तो धनबाद के बराबर दोस्तों CUT OFF यहाँ का भी है 210। इसे 200 गुना करिए तो 420, 600 में आउट ऑफ 420 CUT OFF चला गया था, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए चतरा में भी देखिए तो 189 जनरल का था 189, ठीक है। एससी का भी दिया गया है, एसटी का यहाँ पे नहीं दिया गया। मुझे लगता है कि जो जहाँ जहाँ पे जहाँ जिसका जिसका सीट नहीं था वहाँ पे उसका CUT OFF नहीं दिया। मान के चलते कि जो इस प्रकार से जो दिया है, मान के चलिए कि चतरा में जो दिया है तो हो सकता है चतरा में जो है एससी के सीट थे और एसटी और ओबीसी का वहाँ पे सीट नहीं था, जिसके कारण वहाँ का जो CUT OFF है वो आपको यहाँ पे जहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, जो इस प्रकार का चिन्ह है वो मुझे लगता है वहाँ वहाँ पे पिछला बार भी वैकेंसियाँ नहीं थी, इसलिए वहाँ वहाँ पे जो है आपका CUT OFF नहीं दिया गया है, ठीक है। ये सभी चीज़ें नहीं दी गई है वहाँ पे, इसलिए। और यहाँ पे जैसे कि जनरल का वैकेंसी था तो जनरल का CUT OFF दिया गया है, एससी का वैकेंसी था तो एससी का CUT OFF दिया गया है। तो जहाँ पे भी इस प्रकार के आप लोग को जहाँ जहाँ CUT OFF नहीं दिया गया तो मान के चलिए कि वहाँ पे वैकेंसियाँ नहीं थी, ठीक है। इसके बाद रामगढ़ का देख लीजिए आप लोग, रामगढ़ का भी दिया गया है, बोकारो में भी दिया गया है, ठीक है, धनबाद का भी दिया गया है। तो लगभग सभी जगह पे यहाँ पे CUT OFF आपको सभी District का मिल जाएगा, ठीक है। तो इसे वीडियो को पॉज करके देखिएगा तो देखिए देवघर का सबसे अभी तक हाई CUT OFF देखने को मिला 215, जो धनबाद से भी मुझे लग रहा है कि धनबाद में 210 जो हाई हाई CUT OFF था, उसके बाद दोस्तों देवघर में देखिए कि 215 चला गया था, यानी कि 430 यहाँ का जो CUT OFF था वो कितना था, चार सौ तीस, चार सौ तीस था, आउट ऑफ कितना 600, 600 में 430 CUT OFF चला गया था यहाँ पे, ठीक है। चलिए आगे यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए और एक दो District का मैं थोड़ा सा दिखाने का प्रयास करता हूँ, बाकी आप लोग खुद से जो है देख लीजिएगा। पाकुड़ का देख लीजिए 180 गया था, फीमेल का बहुत ही कम जाता है सभी जगहों पे देखिएगा तो एक सौ इक्यावन गया है यहाँ पे। होमगार्ड का तो उससे भी कम जाता है क्योंकि 50% आरक्षण मिल जाता है होमगार्ड के जवानों का। साहिबगंज में देख लीजिए, साहिबगंज में बहुत कम गया था, फीमेल का 122 में हुआ था और मेल कैंडिडेट जो जनरल में थे उनका तो 124 में, एसटी का 100 में चला गया था, ठीक है। तो बहुत ही कम है यहाँ पे।
गोड्डा में 206, गोड्डा में भी जो कट ऑफ है वो थोड़ा सा हाई है, एसटी का यहाँ पे ठीक ठाक है, ठीक है। और फीमेल कैंडिडेट का भी काफ़ी कम है यहाँ पे, फीमेल कैंडिडेट भी अपना देख लीजिएगा। जामताड़ा का जो कट ऑफ है वो कम है यहाँ पे, एसटी का देख लीजिएगा। तो बाकी जो सभी डिस्ट्रिक्ट हैं यहाँ पे, उसके बाद जो जैप, तो इस बार तो फिलहाल जैप की वैकेंसियाँ नहीं है, और जो जो रेल धनबाद निकला है या फिर रेल जमशेदपुर, उनका कटअप नहीं दिया है, क्योंकि वहाँ पे जो है झारखंड पुलिस और जैप में सिलेक्शन होने के बाद वहाँ पे भेजा गया था, तो उस टाइम उनका कटअप शो नहीं, इसलिए नहीं दिखाया गया। और इस बार अलग से वैकेंसी निकली है तो अलग से जो है कटअप आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जो जैप की वैकेंसी निकला था उसका कटअप है, तो यहाँ पे देखने की आवश्यकता नहीं क्योंकि जैप की वैकेंसी इस बार नहीं आया है, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है कटअप जारी किया गया था झारखंड जेएसएससी के द्वारा, ठीक है। और इसमें कुछ चीज़ें और लिखी गई है तो आप लोग देख लीजिएगा, जो भी चीज़ें हैं ध्यान से पढ़ लीजिएगा, ठीक। तो ये था दोस्तों कटअप, ठीक है। तो सभी चीज़ों को ध्यान से देखने के बाद अब आप लोग जो है वैकेंसी को भरिएगा तो ध्यान से अपना सिलेक्शन करिएगा, ठीक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।